अब आपको प्राइवेट डॉक्टर्स को दिखाने के लिए हजार उपे तक की महेंगी महेंगी कंसल्टेशन फीस देने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब सरकार की मदद से आप फ्री में डॉक्टर से कंसल्ट कर पाओगे कैसे चलिए जानते हैं इसके बाद प्रिस्क्रिप्शन लिखके देंगे जो पूरे देश में अप्रूवड होगा गाए सरकार के इस पोर्टल की वज़े से अब लोगों को फ्री में अच्छे से अच्छा इलाज मिलने में काफी मदद मिलेगी क्या इसके पहले तक इस पोर्टल की बारे में आप जानते थे और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरू लिखेगा पाकिस्तान से बांगला देश को अलग करके पाकिस्तानी सेना के 93,000 सेनिकों को गोटने टेकने पर मजबूर करने में भारतिय सेना के एक ओफिसर की सबसे एहम भूमिका थी जिस पर अभी विकी कोशल अबिनित सैम बहादूर मूवी भी रिलीज हो रही है क्या है इसकी कहान ही चलिए जानते हैं सैम मानिकशा के बचपन से ही बहुत नीडर और बहादूर होने की वजए से उनके चाहने वाले उन्हें सैम बहादूर के नाम से पुकारते थे लेकिन उनका असली नाम हॉर्मुज जी, फ्राम जी, जमशेज जी मानिकशा था बच्पन में वो डॉक्टर बनना चाहते थे, लेकिन उनके पिता जी ने जब इस चीज का विरोध किया तो उन्होंने गुसे में इंडियन आर्मी का फोम भर दिया और वो सलेक्ट भी हो गए, उन्होंने अपने 40 साल के आर्मी करियर में कुल 5 युद्ध लड़े थे साल 1971 में जब बार बार वोर्निंग देने के बावजूद भी पाकिस्तान युद्ध रोकने के लिए तयार नहीं था तो पाकिस्तान के साथ युद्ध करके सिर्फ 13 दिनों में ही पाकिस्तान के 93,000 सैनिकों ने भारतिय सेना के सामने सरेंडर कर दिया था जिसे सैम मानिक्षाही लीड कर रहे थे इस युद्ध के बाद ही बांगलादेश पाकिस्तान से अलग होकर एक आजाद देश बना था गाईस भारत माकिस भादूर बेटे को हम सलाम करते हैं एक IPS अधिकारी जिसे कभी टेंपू चलाने का तो कभी कुत्ता टैलाने का काम तक करना पड़ा बारवी क्लास में फेल होने की वज़े से जिसे नोकरी तक नहीं मिल पाई थी इसी वज़े से उसने चपरासी तक की नोकरी की एक आनी ये IPS मनोज शर्मा की मद्य परदेश के मुरेना में रहने वाले मनोज नकल करके बड़ी मुश्किल से ग्यारवी क्लास में पास हुए थे लेकिन बारवी क्लास में नकल ना कर पाने की वज़े से फेल हो गए मनोज ने टेंपू चुणाने की बजाए उनसे ये पूछ लिया कि आपने अधिकारी बनने के लिए कौन से परिक्षा दी है अधिकारी ने कहा कि उन्होंने यूपीएसी का एक्जाम दिया है उस अधिकारी की ये बात सुनकर मनोज ने SDM बनने की ठान ली और पढ़ाई करना शुरू कर दिया मनोज ने सबसे पहले बारवी क्लास पास की और फिर चार अटेंप्ट देने के बाद यूपीएसी का एक्जाम क्रेक करके आईपीएस अधिकारी बन गए उनके इसी सफर पर 12 फिल नाम से एक बॉलिवुड में फिल्म भी रिलीज हुई है क्या आपने वो मूवी देखी है कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा दुम्रपान स्वास्ते के लिए बहुत जादा हानिकारक होता है इससे आपको कैंसर भी हो सकता है लेकिन प्रोब्लम तब आ जाती है जब इसकी लत लग जाती है और फिर छुटी नहीं है ऐसा ही कुछ हुआ तुरकी के इबराहिम युकैल के साथ वो अपनी सिगरेट पीने की आदत को छूड़ना चाता था लेकिन छोड नहीं पा रहा था बहुत परेशान हो चुका था तो उसने एक तरीका निगाला उसने हेलमिट के जैसा अपने सिर के लिए एक केज बनवाया और जब भी वो ओफिस जाता उस केज को पहन के जाता और उस ताले की चावी को अपने वाइफ को देके जाता अब चाहकर भी वो सिगरेट नहीं पी पाता क्योंकि उस केज की चावी एक्चलि उसके वाइफ के पास होती थी इस तरह से उसने अपने एडिक्शन को कम कर लिया लत चुडवाने की इस अजीबों गरीब तरीके के लिए आप क्या कहेंगे चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा